दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार के एक दशमलव बहत्तर करोड़ राशन कार्ड धारकों के लिए अच्छी खबर, कैबिनेट बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसले। जी हां, प्रदेश सरकार राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा के तहत चिन्हित लाभार्थियों को सामान्य चावल के स्थान पर अब पोषण युक्त फोर्टिफाइड चावल की आपूर्ति करेगी। प्रदेश के करीब छप्पन हजार जन वितरण प्रणाली की दुकानों के एक दशमलव बहत्तर करोड़ राशन कार्डधारी इस योजना के दायरे में आएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई बैठक में पोषण युक्त चावल आपूर्ति का प्रस्ताव कृत किया गया है। अगली बड़ी खबर, खतरनाक नाव यात्रा से मिलेगी मुक्ति। ग्यारह फरवरी से आम लोगों के लिए खुल जाएगा मुंगेर ब्रिज, गडकरी सीएम नीतीश करेंगे लोकार्पण। जी हां, बेगूसराय और खगड़िया के लोगों को खतरनाक नाव यात्रा की मजबूरी से बहुत जल्द ही राहत मिलने वाली है। उनका वर्षों का इंतजार खत्म हो रहा है। बेगूसराय को जोड़ने वाली सड़क सह रेल पुल का लोकार्पण ग्यारह फरवरी को होगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी इसका लोकार्पण कर आम लोगों को समर्पित करेंगे। साथ ही आपको बता दें कि इसका नामकरण बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह के नाम पर किया गया है। रेलवे के हिस्से वाले पुल का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मार्च दो हज़ार सोलह में किया था। तीन दशमलव पचहत्तर किलोमीटर के इस पुल के सड़क का हिस्सा डबल डेक में बना है। अगली बड़ी खबर, लालू ने सक्रिय राजनीति में लौटने का किया ऐलान, कहा चुनाव लड़कर संसद में आऊंगा, मोदी को दूंगा जवाब। जी हां, आरजेडी प्रमुख लालू यादव मंगलवार की शाम पटना पहुंचे। पटना एयरपोर्ट पर राजद कार्यकर्ताओं ने उनका गर्मजोशी के साथ स्वागत किया। पटना पहुंचने से पूर्व लालू यादव ने दिल्ली में पत्रकारों से बातचीत के दौरान सक्रिय राजनीति में वापसी करने की बात कही है। साथ ही लालू ने चुनाव लड़ने की भी संभावना जताई है। लालू ने कहा कि अभी कोर्ट से मुझे चुनाव लड़ने की अनुमति नहीं है, अनुमति मिलते ही चुनाव लड़कर संसद आऊंगा। लोकसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुछ भी बोलते रहते हैं, मैं संसद पहुंचकर उनकी बातों का जवाब दूंगा। लालू यादव ने उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी पर भी हमला किया है। उन पर चुनाव के दौरान अभद्र भाषा का प्रयोग करने का आरोप लगाया है। लालू ने कहा कि यूपी के मुख्यमंत्री के बातों से साफ दिखता है कि वह नर्वस हो गए हैं। साफ लग रहा है कि इस बार यूपी में बीजेपी का सफाया होने वाला है।
अगली बड़ी खबर, कांग्रेस पार्टी ने सीएम नीतीश को दिया महागठबंधन में आने का निमंत्रण, कहा आइए नए बिहार का निर्माण करते हैं।
जी हैं।
बिहार विधानमंडल दल के नेता एवं भागलपुर विधायक अजीत शर्मा ने एनडीए सरकार को कोसते हुए कहा कि बीजेपी की सरकार केंद्र में भी है और राज्य में भी है, फिर भी बिहार का विकास नहीं हो पा रहा है। राज्य के विकास के लिए महाराष्ट्र और बंगाल को जितनी राशि मिलती है उतना ही राशि बिहार को भी मिलती है, लेकिन खर्च नहीं हो पाता है। आखिर यह पैसा जाता कहाँ है? उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर निशाना साधते हुए कहा कि अगर एनडीए की सरकार नहीं चल पा रही है तो आइए हम सभी मिलकर महागठबंधन में शामिल होकर एक नए बिहार का निर्माण करते हैं, नई रणनीति बनाते हैं और बिहार के विकास को ऊंचाई तक ले जाने का काम करते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार एमएलसी चुनाव में आरजेडी हाथ का साथ छोड़ तेईस सीटों पर उतरेगी अपना प्रत्याशी, बांका सीट सीपीआई के पास। जी हां, बिहार में होने वाले 24 सीट पर विधान परिषद के चुनाव को लेकर सियासी तापमान काफी बढ़ गया है। एनडीए 24 सीटों पर गठबंधन के बाद अपने जीत सुनिश्चित बता रही है। वहीं आरजेडी और कांग्रेस के बीच नाराजगी अपने चरम पर है। आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह का कहना है कि पार्टी तेईस सीट पर अपने प्रत्याशी उतारने जा रही है। वहीं एक सीट सीपीआई को दी गई है। आरजेडी ने सीपीआई को बांका सीट दी है और यहां से प्रत्याशी का भी चयन कर लिया गया है। आपको बता दें कि बांका सीट से संजय यादव सीपीआई के प्रत्याशी होंगे। संजय यादव अपने नाम की घोषणा के पहले आरजेडी कार्यालय में पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह से मुलाकात कर जीत का आशीर्वाद लिए हैं। इधर आरजेडी का दावा है कि सभी 24 सीटों पर आरजेडी और सीपीआई के प्रत्याशी जीत कर विधान परिषद पहुंचेंगे। अगली बड़ी खबर, जनता दरबार में सीएम नीतीश फिर से सुनेंगे फरियाद, केवल इन लोगों को ही मिलेगी एंट्री। जी हां, जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम 14 और 21 फरवरी को होगा। कैबिनेट सचिवालय ने इसका आदेश जारी कर दिया है। कोरोना संक्रमण को लेकर बिहार में लागू पाबंदियों के अंतर्गत जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम भी स्थगित कर दिया गया था, जिसे अब फिर से चालू किया गया है। आपको बता दें कि तीन जनवरी को इसके पहले जनता दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम हुआ था। चार जनवरी से आदेश से इसे स्थगित कर दिया गया था। छह फरवरी से पाबंदियां में ढील दी गई। अब इस कार्यक्रम को भी शुरू किया जा रहा है। मार्च में विधानमंडल का सत्र चलेगा। मार्च के बाद जनता दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम के लिए अलग से फिर आदेश जारी किया जाएगा। जनता दरबार में सिर्फ कोविड टीका प्राप्त लोगों को ही प्रवेश मिलेगा। अगली बड़ी खबर, बिहार के तीन जिले में कोरोना के नए मामले नहीं, पांच जिलों में केवल एक एक मरीज। जी हां, बिहार में कोरोना संक्रमण के मामले में अरवल, जहानाबाद और शिवहर जिले में नए संक्रमित नहीं पाए गए हैं। साथ ही सुपौल, नालंदा, किशनगंज, खगड़िया व बांका जिले में सिर्फ एक एक नए संक्रमित पाए गए हैं। पिछले 24 घंटे के दौरान राज्य में दो सौ तिहत्तर नए संक्रमित मामले पाए गए हैं। अब राज्य में संक्रमण दर घटकर जीरो दशमलव बीस प्रतिशत हो गई है। राज्य के सभी जिलों में अभी कोरोना के कुल 2023 एक्टिव केस है। इस दौरान 600 संक्रमित स्वस्थ भी हुए हैं, जिससे राज्य में कोरोना की रिकवरी रेट बढ़कर अब अंठानवे दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत हो गई है। संक्रमण को लेकर कुल एक लाख अड़तीस हजार चार सौ तिरासी सैंपलों की जांच की गई थी।
अगली बड़ी खबर, बिहार में 15 से 18 वर्ष के किशोरों का कोरोना टीकाकरण अनिवार्य, शिक्षा विभाग ने सभी डीएम को दिया आदेश। जी हाँ, राज्य के सभी शैक्षणिक संस्थानों के 15 से 18 आयु वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए कोविड 19 का टीका लगाना अनिवार्य कर दिया गया है। इसके लिए शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार की ओर से सभी जिला अधिकारियों, जिला शिक्षा अधिकारियों और कुलपतियों को निर्देश जारी किया गया है। निर्देश के मुताबिक सभी सरकारी एवं निजी विद्यालयों, महाविद्यालयों, विश्वविद्यालयों और कोचिंग संस्थानों के विद्यार्थियों के लिए स्वास्थ्य विभाग से समन्वय कर टीकाकरण की विशेष व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी। अगली बड़ी खबर, गया होकर गुजरेगी Aastha circuit special train, IRCTC कराएगा दक्षिण भारत का दर्शन। जी हाँ, Indian railway catering tourism corporation ने लोगों को दक्षिण भारत का दर्शन कराने का निर्णय लिया है। पर्यटकों की मांग पर गया कोडरमा होते हुए दक्षिण भारत दर्शन के लिए आस्था सर्किट स्पेशल पर्यटन ट्रेन चलाने की योजना है। इसमें मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग व रामेश्वर ज्योतिर्लिंग भी दर्शन कराएगी। आईआरसीटीसी के क्षेत्रीय प्रबंधक राजेश कुमार ने बताया कि दर्शन के साथ इस ट्रेन में सफर के लिए सेवा शुल्क के रूप में नौ सौ रुपये प्रति व्यक्ति प्रतिदिन के दर से लिया जाएगा। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह ट्रेन 2 मार्च 2022 को जयनगर से खुलेगी और मधुबनी, दरभंगा, समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, पटना, बख्तियारपुर, बिहार शरीफ, राजगीर, गया रेलवे स्टेशन, कोडरमा, बोकारो, हटिया जंक्शन होते हुए रामेश्वर, मदुरई, कन्याकुमारी, त्रिवेंद्रम, मल्लिकार्जुन, जगन्नाथपुरी, सूर्य मंदिर, ज्योतिर्लिंग तीर्थ स्थलों का दर्शन कराते हुए 15 मार्च 2022 को वापस लौटेगी। उन्होंने बताया कि यह पूरी यात्रा तेरह रात चौदह दिन की होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में दारोगा सार्जेंट के पद के लिए मुख्य परीक्षा की तारीख घोषित। जी हाँ, बिहार में पुलिस विभाग के तहत दारोगा सार्जेंट पद के लिए मुख्य परीक्षा की तारीखों का ऐलान हो गया है। मुख्य परीक्षा 24 अप्रैल को होगी। आयोग इसकी तैयारियों में जुट गया है। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग ने तीन शहरों में परीक्षा केंद्र बनाए हैं। पटना के अलावा गया और मुजफ्फरपुर में यह परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे, जहां परीक्षा आयोजित होगी। इन शहरों में केंद्र कहाँ कहाँ होंगे, आयोग इसकी तैयारियों में जुट गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार इंटर परीक्षा में सोमवार को नौ जिलों के पचपन परीक्षार्थी नकल करते धराए, सबसे अधिक वैशाली में निष्कासन। जी हाँ, बिहार बोर्ड के इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2022 के पांचवें दिन सोमवार को कुल पचपन छात्रों को कदाचार करते पकड़ा गया, उन्हें परीक्षा से निष्कासित कर दिया गया है। नालंदा से सात, भोजपुर से एक, सारण से ग्यारह, मधेपुरा से पाँच, भागलपुर से छः, खगड़िया से एक, कैमूर से छः, वैशाली से सोलह व सहरसा से दो छात्र छात्राओं को निष्कासित किया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में स्मार्टफोन से आशा रखेगी शिशुओं की सेहत पर नजर, भेजे गए तीस हजार मोबाइल। जी हाँ, स्वस्थ बिहार के सपने को साकार करने के लिए नवजात से एक वर्ष तक के हर बच्चे की सेहत की निगरानी बेहतर तरीके से होगी। इसके लिए आशा कार्यकर्ताओं को स्मार्टफोन दिए जा रहे हैं। तेरह जिलों के लिए तीस हजार नौ सौ चौंतीस स्मार्टफोन भेजे जा चुके हैं। इसका उद्देश्य शिशुओं की सेहत की जानकारी को डिजिटल माध्यम से तुरंत जिले व राज्य स्थित अधिकारियों तक पहुंचाना है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में अब रैयतों को एक मार्च से मिलने लगेगी डिजिटल जमाबंदी, जमीन को लेकर मिलेगी कई सुविधाएं। जी हां, बिहार में रैयतों को एक मार्च से डिजिटाइज जमाबंदी मिलने लगेगी। उस पर अधिकारियों के दस्तखत भी डिजिटल फॉर्मेट में ही रहेगी। राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री राम सूरत कुमार मंगलवार को कहा कि सभी पाँच सौ चौंतीस अंचलों में यह सुविधा उपलब्ध हो जाएगी। आपको बता दें कि राज्य में तीन करोड़ सतहत्तर लाख जमाबंदी है, सब डिजिटाइज और ऑनलाइन हो गई है। इसी के आधार पर ऑनलाइन म्यूटेशन भी हो रहा है। साथ ही उन्होंने कहा कि परिमार्जन पोर्टल के जरिए जमाबंदी की अशुद्धियों को लगभग दुरुस्त कर लिया गया है। सुधार के लिए ऑनलाइन विकल्प दिए गए थे। रैयतों की सुविधा देने की गरज से इसके लिए विशेष अभियान भी चलाया गया। कुमार ने कहा कि सरकार पिछले साल से यह सुविधा बहाल करने वाले थे, लेकिन कोरोना की वजह से इसमें थोड़ी देरी हुई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में फिल्म अभिनेता शाहरुख खान पर परिवाद दायर, हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने का आरोप। जी हां, मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी हाजीपुर के न्यायालय में ई फाइलिंग के माध्यम से फिल्म अभिनेता व निर्माता शाहरुख खान पर परिवाद दायर किया गया है। स्वर्गीय कोकिला लता मंगेशकर के अंतिम दर्शन के दौरान धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने का आरोप लगाते हुए बजरंग दल के जिला अध्यक्ष ने न्यायालय में परिवाद दायर किया है। परिवाद पत्र के माध्यम से राष्ट्रीय बजरंग दल के जिला अध्यक्ष आर्यन सिंह ने बताया कि भारत रत्न स्वर्ग कोकिला लता मंगेशकर के रविवार को अंतिम संस्कार शिवाजी पार्क मुंबई में हिंदू रीति रिवाज से हो रहा था। उसका सीधा प्रसारण दूरदर्शन पर किया जा रहा था। उसी समय स्वर्गीय लता मंगेशकर के अंतिम दर्शन के लिए अभिनेता व निर्माता शाहरुख खान आए। कुछ क्षण कलमा पड़े और थूकते हुए चले गए। भारत रत्न लता मंगेशकर को पूरा देश सम्मान करता है, उनके सम्मान पर भी ठोस पहुंचा है। अभिनेता द्वारा उनके अनुयायी फैंस तथा हिंदू धर्म के प्रति आस्था व विश्वास करने वाले लोगों के प्रति अभियुक्त शाहरुख खान ने जानबूझकर हिंदू धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने का काम किया है। परिवादी ने परिवाद के माध्यम से न्याय का गुहार लगाया है। और अंत की बड़ी खबर, अब एटीएम से नहीं निकलेंगे 2000 के नोट, जाने क्या है पूरा मामला। जी हाँ, एटीएम में 2000 रुपये के नोट के कैलिबर की जगह अब छोटे नोट वाले कैलिबर लगाए जा रहे हैं। बिहार के राजधानी पटना के ज्यादातर एटीएम से 2000 के नोट नहीं निकल रहे हैं। बैंकों द्वारा एटीएम फीडिंग एजेंसियों को भी बैंकों द्वारा 2000 रुपये का नोट मुहैया नहीं कराया जा रहा है। All India bank officers association के संयुक्त सचिव डीएन त्रिवेदी ने कहा कि एटीएम में 2000 रुपये के कैलिबर की जगह अब कई जगह पर 500 रुपये का कैलिबर लगाया जा रहा है। बैंक यूनियन से जुड़े संजय तिवारी कहते हैं कि ग्राहकों को द्वारा एटीएम में 2000 रुपये की जगह 500 रुपये का नोट डालने का आग्रह किया जाता है। कई बैंक एटीएम में लोगों की सुविधा और मांग को देखते हुए 2000 रुपये की जगह 500 रुपये के नोट डाले जा रहे हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आरजेडी को कांग्रेस के साथ महागठबंधन में रहना चाहिए या नहीं। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।